दोस्तों, सही और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। बिहार में बड़े ही जोर शोर से स्मार्ट मीटर लग रहा है, तो इस वीडियो में हम लोग इसकी तो चर्चा नहीं करेंगे कि स्मार्ट मीटर स्लो चलता है या फास्ट चलता है, लेकिन हम लोग स्मार्ट मीटर के जो बहुत सारे बेनिफिट हैं वो हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहला जो है correct billing parameters smart meter भेजता है। स्मार्ट मीटर एक जनरल अच्छा क्वालिटी का मीटर होता है और इसमें कम्युनिकेशन सिस्टम होता है, अर्थात जो भी रीडिंग है ये समय समय पे या मांगे जाने पे ये भेजता है। अपना स्मार्ट मीटर का जो सर्वर है उससे ये कम्युनिकेट करते रहता है समय समय पे। तो सही रीडिंग भेजने से सही बिलिंग आपका होगा, वो कैसे होगा हम लोग आगे देखेंगे। Bihar Bijli Smart Meter App जो है उसकी मदद से आप डेली, मंथली या ईयरली कंजम्पशन आप ट्रैक कर पाएंगे, उसका कंपेयर कर पाएंगे, इसको भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद स्मार्ट मीटर लगने से आपको तीन परसेंट रिबेट मिलेगा, वो रिबेट क्या है वो हम लोग देखेंगे। साथ साथ इंसेंटिव भी मिलता है। और इसके अलावा जो रिकनेक्शन प्रोसेस है इसके बारे में जो लोगों को कन्फ्यूजन है तो ये बहुत ही ईजी है। कैसे ईजी है वो भी हम लोग आगे देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए, पहले क्या होता था, मीटर रीडर आपके यहाँ आता था, वो खुद से रीडिंग लेता था और उसके रीडिंग लेने से क्या होता था, ह्यूमन एरर होता था। मतलब कभी देखने में उसको गड़बड़ा गया, कभी उसको समझ में नहीं आया लैक ऑफ नॉलेज होने के कारण। तो ये सब जो दिक्कतें होती थी वो सब दिक्कत हट जाएंगी। डिमांड बेस्ड बिलिंग हो गया है तो बहुत बार मीटर रीडर जो है सही पैरामीटर नहीं डालता था, तो इस कारण आपको वो सब बेनिफिट नहीं मिलता था। स्मार्ट मीटर में ये सब बेनिफिट हो जाएगा। देखिए है क्या, जो कोई भी अगर मीटर है तो वो मीटर जो अपना पैरामीटर शो करता है तो शुरू में वो बिलिंग पैरामीटर शो करता है, जिसको बीपी भी बोलते हैं। बिलिंग पैरामीटर का मतलब हुआ जो मीटर फर्स्ट डे के जीरो जीरो आवर का रीडिंग सब दिखाता है। उसके बाद फिर वोल्टेज करंट दिखाने के बाद उसके बाद फिर करंट रीडिंग दिखाता है, मतलब वर्तमान का रीडिंग दिखाता है। तो बहुत सारे मीटर रीडर के मन में ये कंफ्यूजन था, बहुत लोग समझ नहीं पाते थे, तो इस कारण वो कोई भी रीडिंग पे बना देते थे। पंद्रह तारीख को गया और बिलिंग पैरामीटर जो एक तारीख का रीडिंग है उस पर भी बना दिया। तो स्मार्ट मीटर चूंकि ये सारा रीडिंग तो भेज देता है और जो रीडिंग इससे मांगा जाता है, जो वहाँ सिस्टम में बिल बनाने के लिए ज़रूरी है वो वहाँ भेजा जाता है, तो ये सारी जो प्रॉब्लम थी वो अब दूर हो जाएंगी। इसके अलावा एक्चुअल मंथली बिलिंग होगा। अभी आपका क्या हो रहा है, अभी आपका पिछला महीना गया बारह तारीख को बिलिंग बना दिया और इस महीना गया बीस तारीख को बिलिंग बना दिया, उधर आपका अठारह दिन और इधर बीस दिन, तो आपका अड़तीस दिन का बिल बन गया। कभी दो महीना का बिल बना, कभी तीन महीना का बिल बना, उसका एक बहुत कुछ इम्पैक्ट पड़ता है आप पे। वो आपको नहीं अगर पता है तो मैं आपको अच्छी तरह से आज बता दूंगा।
पूरे भारत में ये प्रॉब्लम है क्योंकि सही मैक्सिमम डिमांड नहीं ले पाता है। एक्चुअल बिलिंग अब स्मार्ट मीटर में होगा, अब आपका करेक्ट मैक्सिमम डिमांड लिया जाएगा और उसके बाद करेक्ट पावर फैक्टर लिया जाएगा। ये दोनों पैरामीटर्स जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिलिंग बनाने के लिए, क्योंकि ये दोनों पैरामीटर्स आपको पेनल्टी भी बहुत ला सकता है और आपको पावर फैक्टर रिबेट भी कॉमर्शियल कंज्यूमर सब में मिलता है। तो इसीलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैक्सिमम डिमांड जो होता है दोस्तों, वो मैक्सिमम डिमांड होता है जो पिछले महीने का जो आधा घंटा के किसी ब्लॉक में मैक्सिमम जो एवरेज आपका लोड रहा, एवरेज मैक्सिमम लोड, उसी को मैक्सिमम डिमांड बोलते हैं, कोई भी आधा घंटा का पीरियड। और ये पीरियड कैसे होता है तो जीरो जीरो से जीरो जीरो थर्टी, उसके बाद जीरो जीरो थर्टी से फिर आपका एक बजे तक, इसी तरह आपका हर आधा घंटे का एवरेज मैक्सिमम डिमांड मीटर निकालते रहता है महीने भर, और जो मैक्सिमम लोड रहता है उसको मैक्सिमम डिमांड के रूप में सेव कर लेता है। और आप अभी जैसे अक्टूबर है, अक्टूबर में अगर आप देखेंगे तो बिलिंग पैरामीटर में आपका यही मैक्सिमम डिमांड दिखाएगा। उसी तरह एवरेज पावर फैक्टर जो होता है, तो पिछला महीने आपने कितना के डब्ल्यू एच यूनिट उपयोग किया और के वी ए एच यूनिट आपने कितना उपयोग किया, तो इस दोनों का जो रेशियो होता है वही होता है एवरेज पावर फैक्टर। वही आपको बीपी एवरेज पावर फैक्टर शुरू में जो दिखाता है। और ये चूंकि पिछले महीने का है, अब देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। एक हम लोग बिल ही देखते हैं एग्जाम्पल में। अब देखिए इस बिल में दस नौ को पिछला रीडिंग हुआ है, इस बिल में दस नौ को पिछला रीडिंग हुआ है, उसके बाद इस महीना रीडिंग हुआ है सात दस को, और अट्ठाईस दिन का बिल बना है। अब बताइए इसका जो मैक्सिमम डिमांड है वो सेवन पॉइंट वन टू लिया गया है <clears throat> सॉरी, और ये तो आप जानते हैं पिछले महीने का मैक्सिमम डिमांड होता है। अगर ये दस न, नौ से पहले का होगा तो उस स्थिति में आपका बिलिंग कैसे होगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। दूसरी बात देखिए, मान लीजिए किसी का तीन महीने बाद बना है और ये दस किलोवाट इनका सैंक्शन लोड है और ये दस किलोवाट सैंक्शन लोड है, मान लीजिए यहां इसने पंद्रह किलोवाट उपयोग कर लिया और ये तीन महीने का बिल बना है, यहाँ अट्ठाईस दिन के बजाय ये मान लीजिए नब्बे दिन का बिल बना है, तो यहाँ जो है अधिक डिमांड प्रभार ये तो इसको बहुत ज्यादा लग जाएगा। एक महीना ये मैक्सिमम डिमांड ज्यादा उपयोग किया, लेकिन चूंकि बहुत दिन के बाद बिल बना है तो ये तीन महीने का उसको पेनल्टी लग जाएगा। उसी तरह उसी तरह हम लोग जब पावर फैक्टर का देखते हैं तो देखिए पावर फैक्टर 0.99 है, 0.99 पावर फैक्टर ये कब का है, ये बिल बना है अक्टूबर में, तो इसीलिए ये पावर फैक्टर है आपको पिछले महीने का सितंबर का, और उसमें पावर फैक्टर में कैपेसिटर प्रभार इनको जो है इंसेंटिव मिला है, बारह सौ छह रुपया मिला है। मान लीजिए इनका पावर फैक्टर है 0.8 और 0.8 रहने के कारण इनको 10% पेनल्टी लगेगी, और कैपेसिटर प्रभार का पेनल्टी तो आप जानते हैं इस दोनों पे लगता है।
कैपेसिटर प्रभार कैसे लगता है, इस पर मैंने एक वीडियो बना दिया है, मैं लिंक में भी दे दूंगा, और दाईं तरफ ऊपर आप आई बटन पे भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मान लीजिए इनका पॉइंट एट है और वो सितंबर का पावर फैक्टर है, और ये देखिए सिर्फ 28 दिन का बना है, और कब से कब तक का बना है, दस नौ से सात दस, और इस बीच में जो इसने एनर्जी उपयोग किया है उस पर इसको पेनल्टी या रिबेट मिलेगा। तो सही बिलिंग हुआ, जबकि बिलिंग तो एक्चुअल पे हुआ है। तो पूरे भारत में ये दिक्कतें आ रही है, इस बात पे बहुत कम लोगों का ध्यान जा रहा है। तो सही बिलिंग करने के लिए हर महीना, जैसे इस महीने हम हम लोग बिलिंग कर रहे हैं तो हमको सितंबर का एक से तीस सितंबर तक का जितना कंजम्पशन हुआ उसको लेना पड़ेगा, उसका पावर फैक्टर लेना पड़ेगा, उसका मैक्सिमम डिमांड लेना पड़ेगा उस महीने का, और उसका अभी हमको बिल बनाना पड़ेगा। और यही बात तो अब होती है स्मार्ट मीटर में, क्योंकि स्मार्ट मीटर में डेली तो आपका कटता है, लेकिन महीना में एक बार एक बार आपका बिलिंग होता है। और एक बार जब बिलिंग हुआ, जैसे अक्टूबर है तो अभी सितंबर का बिलिंग होगा, उसके बाद जितना भी आपका क्रेडिट है या डेबिट है, मतलब अगर ज़्यादा काट लिया तो वो अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाएगा, अगर कम काटा तो वो आपको डेबिट किया जाएगा। तो क्रेडिट क्रेडिट डेबिट होके आपका एक्चुअल बिलिंग होगा। अब सोचिए जो किसी का अगर पावर फैक्टर पॉइंट एट है और तीन महीना का उसका बिल बना दिया, तो तीन महीना में हो सकता है उसका कुछ कुछ और पावर फैक्टर होगा, लेकिन ये पावर फैक्टर कम होने के कारण यहाँ अगर नब्बे दिन का बिल बनाया तो सोचिए उसको कितना ज़्यादा प्रभार लगेगा। तो इसीलिए स्मार्ट मीटर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे आपका सही बिलिंग बनेगा। इसके अलावा देखिए आप डेली कंजम्पशन देख सकते हैं, यहाँ आप देखिए सोलह तारीख का दिया हुआ है, जो सोलह तारीख को टोटल इतना अमाउंट कटा है, और उसके बाद उसमें इलेक्ट्रिसिटी चार्ज इतना है, मीटर रेंट जीरो है, फिक्स चार्ज आपको पाँच रुपया बत्तीस पैसा कटा है, कुछ क्रेडिट डेबिट नहीं दिया गया है, और बैलेंस कितना बचा है, छत्तीस रुपया पचासी पैसा बैलेंस बचा है, और करंट रीडिंग है बयालीस सौ बाईस रुपया, पिछला दिन का रीडिंग था इकतालीस सौ छियानवे रुपया, अर्थात ये छब्बीस यूनिट का बिल बना है। अब कोई अगर घर में नहीं है, उसका घर पूरी तरह बंद है, तो वो डेली कंजम्पशन देख के ही पता कर लेगा जो उसका बिल सही है या गलत है। कितना आसान है ये, आप नॉर्मल मीटर में नहीं देख सकते हैं, क्योंकि उसमें तो आपको सिर्फ मंथली और कभी-कभी दो तीन मंथ पे बिल बनता है। उसी तरह देखिए चौदह तारीख का भी सारा डिटेल यहाँ दिया हुआ है, तेरह तारीख का भी दिया हुआ है, पिछला एक महीने का आप डे वाइज देख सकते हैं, साथ साथ मंथली कंजम्पशन भी आप एनालिसिस कर सकते हैं, और उसके बाद पिछला ईयरली कंजम्पशन से भी आप कंपेरिजन कर सकते हैं। ये सब आपको Bihar Bijli smart meter app में मिल जाएगी। <clears throat> सॉरी, इसके अलावा देखिए आपको तीन परसेंट रिबेट मिलेगा एवरी रिचार्ज पे, क्योंकि आप पहले ही पेमेंट कर रहे हैं। और, और एक महत्वपूर्ण ये है, जब आप टैरिफ ऑर्डर देखेंगे तो सारे कैटेगरी में दिया गया है जो फिक्स चार्ज आप पूरा का पूरा तभी ले सकते हैं जब आप कम से कम 21 घंटा पर डे के हिसाब से आप पावर सप्लाई कर रहे हैं, अर्थात 30 दिन का अगर महीना है तो 630 घंटा अगर पावर सप्लाई आपको हुआ तभी आपसे फिक्स चार्ज लिया जाएगा। तो ये रिकॉर्ड करने की फैसिलिटी जनरल मीटर में तो है नहीं, क्योंकि मीटर में तो मंथली रिकॉर्ड हो जाता है, लेकिन आपका तो हर एक तारीख को बिलिंग नहीं हुआ। अब चौदह तारीख को पिछला महीना बिलिंग हुआ, इस महीने आपको पंद्रह तारीख सोलह तारीख को हुआ, तो ये डेटा इस बीच में कितना आपके आपको पावर सप्लाई हुआ ये तो मिलना मुश्किल है, मिलेगा ही नहीं। ये सुविधा स्मार्ट मीटर में है, क्योंकि स्मार्ट मीटर तो मंथली भेज देगी और मंथली आपका बिल जब बनेगा तो अगर आपको कम बिजली सप्लाई हुआ, अगर आपको हर दिन लगभग एवरेज साढ़े दस घंटा ही सप्लाई हुआ है तो आपका फिक्स चार्ज ज़्यादा हो जाएगा, वो पेनल्टी लगेगी डिस्कॉम को। और अंतिम जो है ये रिकनेक्शन, रिकनेक्शन से पहले सोचिए डिस्कनेक्शन कैसे होता है, ऐसे ही नहीं हो जाता है। आपको कम से कम तीन नोटिस दिया जाएगा डिस्कनेक्शन का, उसके बाद आपका डिस्कनेक्शन होगा। और डिस्कनेक्शन भी जो होगा सिर्फ 10 बजे दिन से 1 बजे दोपहर के बीच ही डिस्कनेक्शन होगा। इस बीच में अगर आपका डिस्कनेक्शन नहीं हुआ तो आप घर से आराम से जाइए, संडे को तो नहीं होगा, कोई भी हॉलीडे में नहीं होगा। पहले क्या होता था, फोन करता था डैडी डैडी दौड़ो दौड़ो, लाइन काट दिया बिजली विभाग, भैया दौड़ो कहाँ हो, लाइन काट लिया बिजली विभाग, अब अंधेरे में रहेंगे, पाँच बजे लाइन काट दिया है। तो ये सब प्रॉब्लम अब नहीं होने वाला है। आपका सिर्फ दस एक के बीच लाइन कटेगा और जब आप पैसा जमा कर देंगे पूरा, मतलब रिचार्ज कर लेंगे, तो आपका रिकनेक्ट हो जाएगा, कोई रिकनेक्शन चार्ज भी नहीं है। पहले क्या होता था, रिकनेक्शन के लिए मिस्त्री वगैरह आता था, अब ऐसा नहीं है। अब आपका जो है मीटर में लाइन रहेगा, जो भी है ऊपर से मीटर में लाइन रहेगा मीटर में, लेकिन आपका ये जो आउटपुट निकला हुआ है ये आउटपुट जो है ये आपका नहीं निकलेगा अगर रिचार्ज नहीं है तो। जैसे ही आप डलाएंगे सर्वर में जाएगा और सर्वर इसको कम्युनिकेट करेगा इस मीटर को, जो भैया इसका तो रिचार्ज हो गया, चलो आप सप्लाई दो, और सप्लाई देने लगेगा। और यही सब फ़ायदा है तो स्मार्ट मीटर के बारे में। और अगर आप जानना चाहते हैं डिस्कनेक्शन रिकनेक्शन के बारे में मैंने विस्तार से इस वीडियो में बताया है। आप मेरे चैनल पे जाके स्मार्ट मीटर का एक प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बिहार बिजली ऐप के बारे में जानना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं, कैसे यूज करेंगे, कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, डेली बैलेंस कैसे करता है ये भी मैंने डिटेल में बताया है, और कैसे आप रिचार्ज करेंगे ये भी मैंने बताया है। तो देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो यहाँ सब्सक्राइब बटन होगा, आप सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।